हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। विवाह में छह राशि वाले और सोलह नक्षत्रों वाले विशेष ध्यान देवें। यदि आज जो छह राशियाँ बता रहा हूँ इसमें से एक राशि आपकी है, या जो सोलह नक्षत्र बता रहा हूँ उसमें से आपका नक्षत्र है एक, कोई एक नक्षत्र आपका भी होगा, और जो स्थिति आपके सामने रख रहा हूँ वैसी स्थिति बन रही है तो विवाह कर सकते हैं, नाड़ी का दोष नहीं लगेगा। तो आज इसी विषय पर चर्चा करेंगे। छह राशियाँ और सोलह नक्षत्र कौन-कौन से हैं आप जान सकते हैं। तो विषय को समझने के लिए सबसे पहले आप यहाँ पर चार्ट देखें। यहाँ पर सत्ताईस नक्षत्र लिखे हुए हैं, तो आप चाहें तो मैं जो जानकारी दे रहा हूँ इसे नोट कर सकते हैं ताकि आपको बाद में असुविधा ना हो। तो सबसे पहली राशि बनती है वृषभ राशि। ध्यान से इस वीडियो को देखें और हर एक बात को ध्यान से नोट करें, समझें। और फिर कोई अगर इसके बाद भी प्रश्न है तो इससे संबंधित प्रश्न भी यहाँ पर कर सकते हैं इस चैनल में कमेंट करके। तो सबसे पहली राशि बनती है वृषभ राशि। यदि लड़का और लड़की दोनों की वृषभ राशि है, ध्यान से सुनिए, लड़का और लड़की दोनों की वृषभ राशि हो, और वृषभ राशि में कौन-कौन से नक्षत्र होते हैं? कृतिका, रोहिणी और मृगशीर। नोट कर लीजिए, यहाँ पर लिखा हुआ है। इन तीन नक्षत्रों के नाम यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, कृतिका, रोहिणी और मृगशीर नक्षत्र। तो दोनों की वृषभ राशि है और दोनों का नक्षत्र इनमें से कोई एक है तो नाड़ी दोष नहीं लगेगा। और एक बात और सोच लीजिए और समझ लीजिए, क्योंकि इस बात को समझना बहुत ज़रूरी है। कारण यह है कि अक्सर हम नाड़ी दोष के कारण अच्छे-अच्छे मिलान छोड़ देते हैं। बहुत अच्छा मिलान आपके पास है और आप उस मिलान को छोड़ देते हैं। तो जैसे लड़की का भी कृतिका नक्षत्र है, वृषभ राशि है, और लड़के का भी कृतिका नक्षत्र है, वृषभ राशि है, लेकिन फिर भी नाड़ी दोष नहीं लगेगा। या दोनों का रोहिणी है तब भी नाड़ी दोष नहीं लगेगा, या दोनों का मृगशीर नक्षत्र है तब भी नाड़ी दोष नहीं लगेगा। लेकिन शर्त क्या होनी चाहिए? दोनों की वृषभ राशि हो।
अब अगली राशि कौन सी आती है? अगली राशि आती है मिथुन राशि, सेकंड नंबर मिथुन राशि। वैसे मिथुन राशि तीन नंबर वाली राशि है, लेकिन यहाँ जो छह राशियाँ बता रहा हूँ उसमें से दूसरी राशि आती है मिथुन राशि। मिथुन राशि में भी तीन नक्षत्र होते हैं, मृगशीर नक्षत्र, आर्द्रा नक्षत्र और पुनर्वसु नक्षत्र। लेकिन यहाँ पर भी शर्त यही होनी चाहिए, यही शर्त लागू होगी कि दोनों की मिथुन राशि हो, जिनका आप मिलान कर रहे हैं दोनों की मिथुन राशि है और नक्षत्र या तो मृगशीर है या आर्द्रा है या पुनर्वसु है तो नाड़ी दोष नहीं लगेगा। और दोनों का पुनर्वसु है, दोनों का आर्द्रा है, दोनों का मृगशीर नक्षत्र है, तब भी एक नक्षत्र होने पर भी नाड़ी दोष नहीं लगेगा। फिर अगली राशि कौन सी आती है? कन्या राशि आती है। कन्या राशि में तीन नक्षत्र होते हैं, आप यहाँ पर चार्ट देखकर समझ सकते हैं। उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र, हस्त नक्षत्र और चित्रा नक्षत्र, ये तीनों कन्या राशि में आते हैं। अब आपको यह देखना है कि लड़के की राशि भी कन्या हो, लड़की की भी कन्या हो और दोनों का नक्षत्र इनमें से ही कोई एक हो, उत्तरा फाल्गुनी हो, हस्त हो या चित्रा हो। ऐसी स्थिति में अगर नाड़ी दोष आ रहा है तो वह नाड़ी दोष नहीं लगेगा। अच्छा, दोनों का उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र है लड़के और लड़की का, तब भी नाड़ी दोष नहीं लगेगा। दोनों का हस्त नक्षत्र है या दोनों का चित्रा नक्षत्र है तब भी नाड़ी दोष नहीं लगेगा। अब चौथा नंबर किस राशि का आता है? तुला राशि। अगर दोनों की तुला राशि है तो तुला राशि में तीन नक्षत्र आते हैं, चित्रा, स्वाति और विशाखा नक्षत्र। अगर इनमें से ही कोई एक नक्षत्र है दोनों का, तब भी नाड़ी दोष नहीं लगेगा। और दोनों की तुला राशि है, सबसे बड़ी बात, दोनों की राशि तुला ही होनी चाहिए। और दोनों का चित्रा नक्षत्र है मान लीजिए, या दोनों का स्वाति नक्षत्र है, या दोनों का विशाखा नक्षत्र है, तब भी नाड़ी दोष नहीं लगेगा, लेकिन शर्त यही है कि तुला राशि ही हो। अब अगली राशि आती है धनु राशि। पांचवा नंबर किसका है? धनु राशि का। धनु राशि में तीन नक्षत्र होते हैं, मूल, पूर्वाषाढ़ा और उत्तराषाढ़ा। यहाँ पर स्पष्ट लिखा है, आपको चार्ट में मिल जाएगा। इसमें सत्ताईस नक्षत्रों का चार्ट है, उसमें आप ढूंढें कि मूल नक्षत्र कहाँ आता है, फिर पूर्वाषाढ़ा कहाँ आ रहा लिखा हुआ है, उत्तराषाढ़ा। ये तीन नक्षत्र धनु राशि में आते हैं। अब इस वीडियो में एक बात और बता रहा हूँ, उसको भी आगे ध्यान से सुनें। लेकिन दोनों की धनु राशि है तो नाड़ी दोष नहीं लगेगा। अब दोनों का मान लीजिए मूल नक्षत्र है, या दोनों का पूर्वाषाढ़ा है, या दोनों का उत्तराषाढ़ा नक्षत्र है, ऐसी स्थिति में यदि धनु राशि ही है तो नाड़ी दोष नहीं लगेगा। अब आगे चलते हैं।
अंतिम राशि छठी राशि कौन सी है? मीन राशि। इसमें तीन नक्षत्र आते हैं, पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र, उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र और रेवती नक्षत्र, ये तीन नक्षत्र आते हैं। अगर लड़के और लड़की दोनों की कुंडली का मिलान हो रहा है, दोनों की मीन राशि ही है और दोनों का नक्षत्र या तो पूर्वा भाद्रपद है, दोनों का पूर्वा भाद्रपद है तब भी नाड़ी दोष नहीं, दोनों का उत्तरा भाद्रपद है तब भी नाड़ी दोष नहीं, दोनों का रेवती नक्षत्र है तब भी नाड़ी दोष नहीं, चाहे एक ही चरण क्यों न हो। एक चरण है, दोनों का नक्षत्र भी एक है, चरण भी एक है, तब भी नाड़ी दोष नहीं लगेगा। या नक्षत्र इन तीनों में से अलग-अलग है, एक का अलग है, एक का अलग है, लेकिन इन तीनों में से ही है और राशि मीन है, तब भी नाड़ी दोष नहीं लगेगा। इस बात को भी नोट कर लीजिए। अब सबसे बड़ी बात, जहां मैंने वृषभ राशि के बारे में बताया है कि कृतिका नक्षत्र आता है, तो कृतिका नक्षत्र का पहला चरण मेष राशि में भी आता है, तो वहां पर आपको कृतिका नक्षत्र का दूसरा, तीसरा, चौथा चरण देखना है, वहां मेष राशि की बात नहीं हो रही है। इसी प्रकार से मिथुन राशि में जैसे पुनर्वसु नक्षत्र आता है और पुनर्वसु नक्षत्र कर्क राशि में भी आता है, तो वहाँ पर आपको कर्क राशि नहीं देखनी है, वहाँ पर मिथुन ही देखनी है। और वृषभ और मिथुन के बीच में मृगशीर नक्षत्र भी आता है, तो वहाँ पर अगर वृषभ देख रहे हैं तो दोनों की वृषभ ही देखनी है, और दोनों की मिथुन देख रहे हैं, दोनों की राशि मिथुन ही होनी चाहिए। मृगशीर नक्षत्र हो, लेकिन मृगशीर नक्षत्र का पहला और दूसरा चरण वृषभ राशि में चला जाता है और तीसरा और चौथा चरण मिथुन राशि में चला जाता है, तो इस बात को भी समझना बहुत ज़रूरी है। अब आगे जैसे कन्या राशि में बात करें तो उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र सबसे पहला नक्षत्र मैंने बताया, लेकिन कन्या राशि ही हो, क्योंकि उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र का पहला चरण जो है वह सिंह राशि में आता है, तो यहाँ सिंह राशि की बात मैंने नहीं की है, जो छह राशियाँ बताई है उसके बारे में ही बात कर रहा हूँ। तुला राशि में चित्रा नक्षत्र तुला राशि में भी आता है, कन्या में भी आता है, लेकिन दोनों का चित्रा नक्षत्र है लेकिन दोनों की कन्या राशि है, तो विवाह कर सकते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि एक की कन्या एक की तुला है, तो वहाँ स्थिति बदल जाएगी। अब विशाखा नक्षत्र तुला राशि है, दोनों का विशाखा नक्षत्र है, तुला राशि है, तो दोष नहीं लगेगा। फिर आगे मूल नक्षत्र पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र में धनु राशि में कोई समस्या वाली बात नहीं, क्योंकि दोनों ही नक्षत्र धनु राशि में होते हैं, लेकिन उत्तराषाढ़ा नक्षत्र धनु में भी होता है, मकर में भी होता है। पहला चरण धनु राशि में होता है उत्तराषाढ़ा नक्षत्र, तो वहाँ पर धनु राशि ही देखनी है। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र का पहला चरण दोनों का हो तो नाड़ी दोष नहीं लगेगा, अन्य स्थिति हो तो फिर लगेगा।
और अब आगे, अब इसके अलावा भी बहुत सारी स्थितियां हैं, उसके बारे में अनेक बार मैं जानकारी दे चुका हूं। एक नक्षत्र विशेष में इसके अलावा भी बहुत सारे सोलह नक्षत्र जो मैंने आज इस वीडियो में बताए हैं, इसके अलावा भी कुछ नक्षत्र ऐसे हैं उनमें एक नक्षत्र होने पर भी नाड़ी दोष नहीं लगता है, उसकी जानकारी भी इसी चैनल पर दे चुका हूँ। अब अंतिम राशि आती है मीन राशि। अगर दोनों की मीन राशि है तो वहाँ पर आपको देखना पड़ेगा कि पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र उसका चौथा चरण मीन राशि में आता है, पहला, दूसरा, तीसरा चरण कुंभ राशि में आता है। तो इस बात को समझना भी जरूरी है। और मैंने आपको जानकारी दी है मीन राशि के बारे में। तो अगर मीन राशि है पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र और दोनों का, लड़का और लड़की दोनों की मीन राशि है, पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र का चौथा चरण दोनों का है, तो ऐसी स्थिति में नाड़ी दोष नहीं लगेगा। या दोनों का उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र है, चाहे दोनों का पहला हो चाहे दोनों का दूसरा, तीसरा, चौथा, एक ही चरण क्यों ना हो, नाड़ी दोष नहीं लगेगा। इसी प्रकार से रेवती को भी देखना है। अब यहाँ पर एक ज़रूरी बात और समझ लें, ज्योतिष शास्त्र में यह भी लिखा है कि दोनों की राशि का स्वामी एक ग्रह हो तब भी नाड़ी दोष नहीं लगता है। और वो राशियाँ कौन सी है? जैसे वृषभ और तुला राशि का विवाह कर सकते हैं, वहाँ नाड़ी दोष हो सके जहाँ तक नहीं देखना चाहिए। दोनों की मिथुन या कन्या राशि है, दोनों का स्वामी बुध होता है। जैसे वृषभ और तुला का स्वामी शुक्र होता है तो वहाँ नाड़ी दोष नहीं देखना चाहिए। और दोनों की राशि मिथुन या कन्या है तब भी नाड़ी दोष नहीं देखना चाहिए। एक की मिथुन है, एक की कन्या है। या दोनों की धनु राशि है, एक की धनु राशि है लड़के की, चाहे लड़की की धनु हो, और एक की मीन हो, चाहे लड़का हो चाहे लड़की, तो धनु और मीन राशि का स्वामी गुरु होता है, तो वहाँ पर भी नाड़ी दोष नहीं लगता है। तो ज्योतिष ज्योतिष शास्त्र में ये सारी बातें लिखी हुई है, और जब तक इन विषयों को पूरा नहीं समझेंगे, केवल मात्र दोनों की नाड़ी एक आप देख लेंगे। जैसे आपने कंप्यूटर से आजकल तो लोग घर बैठे ही, घर से ही मिलान देख लेते हैं, मिलान स्वयं ढूंढते हैं ऑनलाइन। और वैसे ऑनलाइन विवाह करना ज़्यादा अच्छा नहीं कहलाता है, और करते भी हैं तो वहाँ पर किसी साइट से आप कोई मिलान देख रहे हैं तो उस परिवार का पूरा पता करें। ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि हमारे समाज में हो सकता है कि उतना अच्छा पढ़ा लिखा लड़का लड़की के लिए नहीं मिले, नहीं मिल रहा हो, या लड़के के लिए अच्छी पढ़ी लिखी अच्छे पैकेज वाली लड़की नहीं मिल रही है, तो हम उसे ऑनलाइन देखते हैं। लेकिन ऑनलाइन में बहुत सी बार समस्याएं भी आती है, परिवार का पूरा पता नहीं है तो फिर आगे दिक्कतें बढ़ती है और फिर समस्याएं और ज़्यादा बड़ी हो जाती है। इसलिए आप ऑनलाइन मिलान अगर देख रहे हैं तो परिवार का पूरा पता करें, जल्दबाजी में विवाह बिल्कुल ना करें, चाहे कितना ही अच्छा मिलान क्यों ना हो।
तो मैंने छह राशियाँ और सोलह नक्षत्र बताए हैं। इसके अलावा भी बहुत सारी स्थितियाँ होती है नाड़ी दोष में, उन सारी स्थितियों को देखना समझना होता है। चतुपर्व नाड़ी चक्र, उसके अलावा मैंने वहाँ पर बताया है पहले चतुपर्व नाड़ी चक्र में त्रिपाद नक्षत्र, द्विपाद नक्षत्र, उनके बारे में भी जानकारी दी है। वहाँ लड़की का नक्षत्र द्विपाद हो या त्रिपाद नक्षत्र हो तो उनमें क्या स्थितियाँ होती है, नाड़ी दोष क्यों नहीं लगता है, वो सारी स्थितियाँ आपके सामने कई बार क्लियर की है। तो आप चाहें तो नाड़ी दोष वाली प्लेलिस्ट में जाकर उन वीडियो को भी अवश्य देखें। जो नए दर्शक जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि आने वाले समय में और भी ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारियाँ आपको घर बैठे ही मिलेगी। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि कुंडली मिलान केवल कंप्यूटर से देखना ठीक नहीं है, उसे समझने के लिए ज्योतिष शास्त्र को भी पूरा पढ़ना पड़ेगा और जो ज्योतिष शास्त्र में मेलापक वाली पुस्तकों में नियम दिए हैं उन नियमों को पूरा समझना पड़ेगा, उसके बाद ही मिलान पर जाएं कि मिलान करना है या नहीं करना है, डिसीज़न बाद में लेना है। केवल आप सॉफ्टवेयर से गुण देख लेंगे, वहाँ नाड़ी दोष बता दिया तो वहाँ जो दोष बता रहे हैं वह दोष कई बार समाप्त हो जाता है और हमें उस बारे में पता ही नहीं है। तो वीडियो अच्छा लगे तो शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।